बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम vectors and equilibrium chapter second first year का स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसका हम लेक्चर फर्स्ट रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। इसमें हम क्या पढ़ेंगे? Vector मतलब physical quantity को क्या करेंगे? physical quantity की दो कैटेगरी, जो एक स्केलर है और एक vector है। स्केलर और vector को हम क्या करेंगे? डिटेल से पढ़ेंगे, उसकी ग्राफिकल representation, symbolic representation, उसको क्या करेंगे इस लेक्चर में हम कम्प्लीटली फर्स्ट लेक्चर है vector का introduction, इसमें हम क्या करेंगे? कवर करेंगे। तो vector से रिलेटेड ये फर्स्ट लेक्चर है, इसका introduction हर पॉइंट इसमें क्या होगा, डिस्कस होगा। तो अगर आप चैनल पर नए हो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन की घंटी को भी पुश कर दे ताकि आपको आने वाले नए लेक्चर की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हमारा वेक्टर्स एंड इक्विलिब्रियम का लेक्चर फर्स्ट है। इसमें हम क्या स्टडी करेंगे? इसका introduction. सबसे पहले physical quantity. Physical quantity क्या है? अब हर वो physical quantity है, मतलब physical quantity है क्या? मतलब हर वो क्वांटिटी, हर वो क्वांटिटी जिस जो क्या है मेजरेबल है, मतलब हर वो क्वांटिटी जिसको हम क्या कर सके, मेजर कर सके, हर वो क्वांटिटी जिसको हम क्या कर सके, मेजर कर सके, उसको हम क्या नाम देते हैं? Physical quantity. तो physical quantity क्या है? सबसे पहले simply all measurable quantities are called physical quantity. मतलब वो तमाम के तमाम क्वांटिटी जिसको हम क्या कर सके, मेजर कर सके, जिसका हम क्या कर सके, मेजरमेंट कर सके, उसको मेजर कर सके, उसको हम क्या नाम देते हैं? Physical quantity. तो physical quantity को हमने दो कैटेगरी में क्या क्या डिवाइड किया है, एक scalar quantities है और एक vector quantity. तो physical quantity क्या है? All measurable quantities are called physical quantity. तो physical quantity के कितने टाइप्स है? दो टाइप्स, एक scalar quantity और एक vector quantity. एक scalar quantity और एक vector quantity. इन दोनों को हम क्या कर सकते हैं? मेजर कर सकते हैं। इन दोनों को हम क्या कर सकते हैं? मेजर कर सकते हैं। तो अब scalar quantity क्या है, vector quantity क्या है? अब scalar quantity, अब यहाँ पर मैं पहले डेफिनेशन बताऊंगा, बाद में आपको क्या करूंगा इसका कंप्लीटली डिटेल से बताऊंगा कि scalar quantity क्या है। Scalar quantity क्या है? हैविंग न्यूमेरिकल वैल्यू, या इसको न्यूमेरिकल वैल्यू को हम क्या कह सकते हैं? Magnitude and unit for complete explanation. मतलब scalar quantity वो क्वांटिटी है जिसको एक्सप्लेनेशन के लिए, जिसको एक्सप्लेन करने के लिए सिर्फ किस चीज़ की ज़रूरत है? सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू, जिसको हम क्या कह सकते हैं? मैग्नीट्यूड और यूनिट। मतलब अगर scalar quantity वो क्वांटिटी है जिसको कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के लिए, कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के लिए सिर्फ किस चीज़ की ज़रूरत होती है? एक मैग्नीट्यूड और दूसरा क्या है? यूनिट। ये मैग्नीट्यूड को हम क्या कह सकते हैं? Numerical value. Let suppose मैं यहाँ पर लिखता हूँ ना, यहाँ पर मैंने एग्जांपल दिया, ये बाद में मैं समझाऊंगा। लेट सपोज मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पर कि टेन के जी, मैंने यहाँ पर क्या लिख लिया? टेन, या यहाँ पर मैंने लिखा भी है। लेट सपोज क्या लिखता हूँ कि टेन के जी। ये टेन हमारे साथ क्या है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ टेन के जी।
ये टन हमारे साथ क्या है? मैग्नीट्यूड, या इसको हम क्या कह सकते हैं? न्यूमेरिकल वैल्यू। तो टन क्या है? न्यूमेरिकल वैल्यू या क्या है? मैग्नीट्यूड। सी मैं एम जी लिख रहा हूँ, एम जी का मतलब क्या है? मैग्नीट्यूड, और साथ टी भी लिख रहा हूँ। तो टन क्या है? मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है? न्यूमेरिकल वैल्यू। न्यूमेरिकल वैल्यू का मतलब क्या है? मिकदार। इसके बाद के जी क्या है? इसका यूनिट, मतलब 10 के जी शुगर, 10 के जी कुछ भी हो सकता है, 10 के जी कुछ भी, आप 10 के जी उठाओ, 10 के जी शुगर, 10 के जी राइस, जो भी है ना, क्या आप लेट सपोज क्या है एक शॉप से 10 के जी क्या है राइस लेते हो, तो मतलब 10 के जी क्या है आपको कंप्लीट 10 के जी राइस, मतलब 10 किलो चावल आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल रहा है। तो scalar quantity वो क्वांटिटी है जिसको कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के लिए सिर्फ किस चीज़ की ज़रूरत होती है? मैग्नीट्यूड, जिसको हम क्या कह सकते हैं? न्यूमेरिकल वैल्यू, और दूसरा क्या है? यूनिट। तो scalar quantity कौन सी क्वांटिटी है? वो क्वांटिटी जिसको कंप्लीटली एक्सप्लेनेशन के लिए सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, एक मैग्नीट्यूड और दूसरा क्या है? यूनिट। मैग्नीट्यूड को हम न्यूमेरिकल वैल्यू भी कह सकते हैं। अब इसके बाद vector quantity. अब कुछ ऐसे क्वांटिटी है जिसको मैग्नीट्यूड, जिसको हम क्या कह सकते हैं? न्यूमेरिकल वैल्यू, मैग्नीट्यूड या न्यूमेरिकल वैल्यू, और दूसरा क्या है? यूनिट। मैग्नीट्यूड और मैग्नीट्यूड के साथ, मैग्नीट्यूड और यूनिट के साथ साथ ये थर्ड, मतलब इसके साथ थर्ड डायरेक्शन की भी ज़रूरत होती है। कुछ ऐसे क्वांटिटी है जिसको हम क्या कर सकते हैं, उसमें डायरेक्शन का भी होना लाजमी है। तो vector quantity किस तरह क्वांटिटी है कि हैविंग न्यूमेरिकल वैल्यू या magnitude, unit and direction for complete explanation. कुछ ऐसे क्वांटिटी जिसको आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैग्नीट्यूड, यूनिट और डायरेक्शन ये तीनों की ज़रूरत है, तब वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन देगा। अभी मैं समझाऊंगा किस तरह। तो vector quantity कौन सी क्वांटिटी है? हर वो क्वांटिटी मतलब जिसको कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के लिए डायरेक्शन की भी ज़रूरत होगी और यूनिट की भी, तीसरा नंबर पर मैग्नीट्यूड जिसको हम न्यूमेरिकल वैल्यू भी कह सकते हैं। तो इस तरह क्वांटिटी जिसको कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के लिए, कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के लिए क्या मैग्नीट्यूड की भी डायरेक्शन हो, मैग्नीट्यूड की भी ज़रूरत हो, यूनिट की भी ज़रूरत हो और डायरेक्शन की भी ज़रूरत हो, तो इस क्वांटिटी को हम क्या नाम देते हैं? Vector quantity. Let suppose मैं मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिखे हुए है, मैं बाद में समझाऊंगा। मैं अभी लेट सपोज एक एग्जांपल आपको समझाता हूँ। मैं आपसे कहता हूँ ना कि टेन, लेट सपोज मैं आपको कहता हूँ कि ten newton force, ten newton force, ये क्या है? टेन न्यूटन, टेन न्यूटन क्या है? फोर्स का यूनिट है। मैं आपसे कहता हूँ कि टेन न्यूटन फोर्स लग किसी भी कार पर या किसी भी ऑब्जेक्ट पर लगाओ ना, ten newton force, let suppose यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट है ना, मैं आपसे कहता हूँ कि इस ऑब्जेक्ट पर टेन न्यूटन फोर्स लगाओ, तो आप क्या कहोगे? आप आपको पता नहीं, आप आ गए ना, मैं मैंने आपको नहीं कहा कि टेन न्यूटन फोर्स, मैंने सिर्फ कहा कि टेन न्यूटन फोर्स इस पर लगाओ ना। आप इस ऑब्जेक्ट पर जब आप इस ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाओगे ना तो आप टेन न्यूटन फोर्स आप हैरान, जब इसके करीब आ जाओगे ना तो आप कहोगे कि मैं टेन न्यूटन फोर्स इस तरफ से लगाऊँ, इस डायरेक्शन में लगाऊँ, मतलब इस डायरेक्शन में लगाऊँ, या मैं क्या लगाऊँ इसको नॉर्थ डायरेक्शन में इस पर फोर्स लगाऊँ, या मैं इस पर वेस्ट डायरेक्शन में फोर्स लगाऊँ, या मैं इसमें साउथ डायरेक्शन में फोर्स लगाऊँ, किस डायरेक्शन में फोर्स लगाऊँ। तो मैंने आपको सिंपल क्या क्या बता दिया कि न्यूटन क्या है मैग्नीट्यूड और न्यूटन क्या है वो यूनिट है। मतलब मैंने मैग्नीट्यूड के साथ साथ मतलब आपको यूनिट बता दिया, डायरेक्शन नहीं बता दिया। मैंने सिंपल क्या बताया कि टेन न्यूटन फोर्स। अब मैंने बोला कि टेन न्यूटन फोर्स इस पर लगाओ, अब टेन न्यूटन फोर्स वेस्ट की तरफ लगाओ मैं, या किसी भी ऑब्जेक्ट पर मैं वेस्ट की तरफ, मैं इस साइड पे लगाऊँ या, या इस साइड पे लगाऊँ या इस साइड पे लगाऊँ या बैकवर्ड साइड पे लगाऊँ, किस तरफ लगाऊँ। तो इसलिए कुछ इस तरह quantities है जिसको कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के लिए यूनिट मैग्नीट्यूड के साथ साथ उसको डायरेक्शन की भी ज़रूरत होती है। तो जब आप डायरेक्शन नहीं बताओगे तो उसकी कंप्लीट डिस्क्रिप्शन नहीं होगी। तो मैं आप, आपको बताऊंगा कि इस बॉक्स पर फोर्स लगाओ ना, ये कोई भी बॉक्स है तो इस बॉक्स, इस बॉक्स, इस बॉक्स पर फोर्स लगाओ। तो जब आप इस पर फोर्स लगाओगे ना तो आपको, मैंने कोई डायरेक्शन नहीं बताया, तो आप पूछोगे कि मैं इस डायरेक्शन में इस पर फोर्स लगाऊं या इस डायरेक्शन में लगाऊं, वेस्ट की तरफ, साउथ की तरफ, नॉर्थ की तरफ, मतलब क्या करूं, मतलब इसी तरह साउथ की तरफ लगाओ, नॉर्थ की तरफ, किस तरफ लगाओ ना, तो आपको डायरेक्शन की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए कुछ quantities इस तरह के यूनिट मतलब उसको मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन, मतलब मैग्नीट्यूड और यूनिट के साथ साथ डायरेक्शन को भी ज़रूरत है, मतलब डायरेक्शन देने की भी ज़रूरत है। तो इसलिए कुछ क्वांटिटी इस, इस तरह क्वांटिटी है जिसको मैग्नीट्यूड यूनिट से कंप्लीट डिस्क्रिप्शन नहीं मिलती, उसको उसकी डायरेक्शन लाजमी बताना है, तब फिर वो क्वांटिटी कौन सी बनी, मतलब फिर उसकी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आ जाएगी, फिर वो क्वांटिटी कौन सी बन जाएगी, vector. तो vector वो क्वांटिटी है जिसको कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के लिए डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड और यूनिट इन तीनों की ज़रूरत है, तब वो क्वांटिटी क्या होगी, कंप्लीटली एक्सप्लेन होगी। सही है। तो इसलिए अब यहाँ पर scalar quantity, scalar quantity को हम किस तरह ऐड करते हैं, added by ordinary rules of algebra या by arithmetic means. Simple scalar quantity कौन सी क्वांटिटी जिसमें सिंपल क्या इन्वॉल्व हो, सिंपल मैथमेटिक्स, सिंपल अलजेब्रा के ऑर्डिनरी रूल्स, मतलब सिंपल आम अलजेब्रा के जरिए हम क्या कर सकते हैं, scalar quantity को ऐड कर सकते हैं, या इसको हम अर्थमेटिक रूल्स किस तरह मैं आपको बताता हूँ। Let suppose के कोई भी जिस तरह मैं आपको कहता हूँ कि टेन न्यूटन, let suppose कोई भी ऑब्जेक्ट है ना, उसने कितना टेन मीटर डिस्टेंस कवर कर लिया, फिर इसी तरह टेन मीटर और कवर कर लिया ना। मैं आपको कहता हूँ कि इसका टोटल मतलब क्या होगा, आप सिंपल इसको ऐड करके टोटल डिस्टेंस क्या होगा, सिंपल टेन प्लस टेन क्या होगा, ट्वेंटी। मतलब इसको हम क्या कहते हैं, ऑर्डिनरी रूल्स। सिंपल आप क्या कर सकते हो, ऑर्डिनरी रूल्स से क्या कर सकते हो, scalar quantity को ऑर्डिनरी रूल के जरिए क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। तो अब इसके बाद vector quantity को हम ऑर्डिनरी रूल से ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि vector quantity में क्या इन्वॉल्व होती है, डायरेक्शन रूल। तो vector quantity क्या ओबे करता है, obey vector law of addition. इसको हम vector लॉ ऑफ एडिशन के जरिए क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। एक हेड टू टेल रूल है, इसी तरह हम आगे इसको डिटेल से पढ़ेंगे, हेड टू टेल, पैरेललोग्राम, इसी तरह रेक्टेंगल को किस तरह, रेक्टेंगल की फॉर्म में vector को किस तरह ऐड करते हैं, पैरेललोग्राम के जरिए vector को किस तरह ऐड करते हैं, ये तमाम हम क्या करेंगे, कंप्लीट डिस्क्रिप्शन इसकी आगे लेक्चर में क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो vector quantity simple, scalar quantity को हम सिंपल मैथमेटिक के रूल से, अलजेब्रा के रूल से क्या कर सकते हैं, सिंपल इस तरह ऐड कर सकते हैं। जबकि vector quantity को हम इस तरह सिंपल रूल से ऐड नहीं कर सकते, इसको हम vector लॉ ऑफ एडिशन से ऐड कर सकते हैं। आगे हम पढ़ेंगे हेड टू टेल रूल से, इसी तरह और भी बहुत बहुत सारे रूल्स है vector लॉ ऑफ vector को ऐड करने के, तो उसको हम कंप्लीटली आगे लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अभी आपने सिर्फ याद रखना है कि scalar quantity जिसमें मैग्नीट्यूड और यूनिट हो तो उस क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन इन्वॉल्व, वो क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन ना हो उसको हम क्या कहते हैं, scalar quantity. और वो क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन की ज़रूरत हो, जिसमें डायरेक्शन इन्वॉल्व हो, यूनिट और मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन की भी ज़रूरत पड़े, उसको कंप्लीट एक्सप्लेन करने के लिए डायरेक्शन की भी ज़रूरत पड़े, तो उस क्वांटिटी को हम क्या नाम देते हैं, vector quantity. इसके बाद एग्जांपल क्या है scalar quantity की, सिंपल scalar quantity की एग्जांपल हमारे साथ डिस्टेंस है, स्पीड है, टाइम है, मास है, एरिया है, वर्क। तो सिंपल डिस्टेंस क्या है, हम सिंपल क्या डिस्टेंस कवर कर सकते हैं, मतलब सिंपल डिस्टेंस हमारे साथ क्या है, scalar quantity. इसी तरह मास, सिंपल क्या कहते हैं, मास हमारे साथ क्या है, उसमें कोई डायरेक्शन इन्वॉल्व, वजन में कोई भी डायरेक्शन नहीं होती, तो मास क्या है, scalar quantity. एरिया, एरिया भी हमारे साथ क्या है, scalar quantity. इसी तरह वर्क भी हमारे साथ क्या है, कौन सी क्वांटिटी है, scalar quantity. यहाँ पर मैंने लिखा है कि टेन मीटर। अब टेन मीटर का मतलब क्या है कि मैं हंड्रेड मीटर क्या कवर कर लिया, डिस्टेंस कवर कर लिया, कोई भी डायरेक्शन की जरूरत नहीं। अगर मैं आप सबको कि मैंने हंड्रेड मीटर डिस्टेंस कवर कर लिया, तो आप सिंपल हंड्रेड मीटर डिस्टेंस इसने कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दिया कि उसने हंड्रेड मीटर डिस्टेंस कवर कर लिया। तो हंड्रेड हमारे साथ क्या है, ये मैग्नीट्यूड और ये मीटर क्या है, यूनिट। तो सिंपल हमने मैग्नीट्यूड और यूनिट से वो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दे रहा है, वो कंप्लीट डिस्क्राइब हो रहा है, तो सिंपल इसको हम क्या नाम देंगे, scalar quantity. इसी तरह टेन के जी कुछ भी लिख सकते हैं, टेन के जी राइस, टेन के जी कुछ शुगर, कुछ भी लिख सकते हो। टेन मैग्नीट्यूड और के जी क्या है, यूनिट, ये साथ लिख सकते हो शुगर। तो सिंपल कंप्लीट इंफॉर्मेशन क्या है, मिल रहा है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल रहा है। तो इस तरह क्वांटिटी जिस जो कंप्लीट मतलब यूनिट और मैग्नीट्यूड से वो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दे, कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दे या कंप्लीट डिस्क्रिप्शन दे, तो उसको हम क्या नाम देंगे, scalar quantity. और वो क्वांटिटी जो मैग्नीट्यूड और यूनिट के साथ साथ डायरेक्शन भी उसमें, मतलब मैग्नीट्यूड और यूनिट में उसमें मौजूद होने के बावजूद, ऐसे क्वांटिटी जिसमें हम मैग्नीट्यूड और यूनिट भी इन्वॉल्व करें मगर वो फिर भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन ना दे, तो उसको हम क्या नाम, कौन सी क्वांटिटी कंसिडर करेंगे, मतलब वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन क्यों नहीं दे रहा है, क्योंकि उसको डायरेक्शन की ज़रूरत है। तो उस vector quantity में यूनिट, मैग्नीट्यूड और साथ में डायरेक्शन, इन दोनों तीनों की ज़रूरत होगी, तब वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन देगा। जब ये तीनों नहीं होंगे तो फिर वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं देगा। तो इसके बाद एक एग्जांपल क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, एक vector quantity जो शॉर्टेस्ट पॉइंट दो पॉइंट के दरमियान हम कवर कर लेते हैं। इसी तरह वेलोसिटी भी क्या है, इसी तरह फोर्स का मैंने एग्जांपल ले दिया कि जब आप किसी भी चीज़ पर फोर्स लगाते हो ना, तो आप पहले पूछते हो कि मैं इस साइड पे लगाऊँ, इस डायरेक्शन में लगाऊँ, वेस्ट मतलब किस डायरेक्शन में। जब आपने किसी भी चीज़ पर फोर्स लगानी है तो आप डायरेक्ट उस पर जाते नहीं कि फोर्स लगाते हो, तो वो आपको पहले बताते हैं कि इस साइड पर लगाओ या इस साइड पर लगाओ या इस डायरेक्शन पर लगाओ या इस डायरेक्शन में लगाओ, तो आपको सिंपल उसको डायरेक्शन की भी बताने की ज़रूरत है। तो इसलिए vector quantity क्या है, उसमें डायरेक्शन की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। जब आपको डायरेक्शन पता नहीं हो तब आप, आपको इसकी मतलब ये vector quantity की बहुत ही इंपॉर्टेंस है। इसी इंपॉर्टेंस क्या है, डायरेक्शन की वजह से ही इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है। तो जब आप, मैंने आपको बता दिया कि आप किसी भी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाओ ना तो आपको पता नहीं है, मैं मैं चाहता हूँ कि ऑब्जेक्ट उस तरफ मूव करे ना, तो आप आ गए इस तरफ आप फोर्स लगा रहे हो। मैंने आपको नहीं बताया कि वो क्या करो, आप इसको वेस्ट की तरफ क्या करो, वेस्ट की तरफ फोर्स लगाओ ना। तो जब मैं डायरेक्शन नहीं बताऊंगा तो आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होगी, तो आप क्या कहोगे उसको, हो सकता है कि आप क्या करो उसको ईस्ट की तरफ उस पर फोर्स लगाओ, कोई और डायरेक्शन इस डायरेक्शन में उस पर फोर्स लगाओ या इस डायरेक्शन में फोर्स लगाओ। तो इसलिए जब इस तरह क्वांटिटी जिसको डायरेक्शन क्या है, जब आप उसमें डायरेक्शन इन्वॉल्व कर लेते हो, डायरेक्शन मतलब मैग्नीट्यूड और यूनिट से कंप्लीट इंफॉर्मेशन न दे तो आपको किसकी ज़रूरत पड़ेगी, डायरेक्शन। तो इसलिए डायरेक्शन की बहुत ही इंपॉर्टेंस है, vector quantity की बहुत ही इंपॉर्टेंस है। तो इसलिए फोर्स भी कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. वेलोसिटी भी कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. जब आप क्या करते हो, एक ख़ास डायरेक्शन में क्या करते हो, डिस्प्लेसमेंट कवर करते हो विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, वेलोसिटी। इसी तरह एक्सेलरेशन भी कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. यहाँ पर मैंने एग्जांपल दिया कि टेन मीटर टुवर्ड वेस्ट, अब मैंने हंड्रेड मीटर कवर कर लिया। हंड्रेड मीटर किस तरफ कवर किया, टुवर्ड वेस्ट, मतलब मैंने वेस्ट की तरफ हंड्रेड मीटर कवर कर लिया। तो मैंने मैग्नीट्यूड भी साथ दे दिया, यूनिट भी दे दिया और साथ में डायरेक्शन का भी क्या क्या डायरेक्शन भी दे दिया। तो ये कौन सी क्वांटिटी बन गई, vector quantity. इसी तरह हंड्रेड क्या है, मैग्नीट्यूड, न्यूटन क्या है, यूनिट, और नॉर्थ क्या है, डायरेक्शन। मैंने मैग्नीट्यूड, यूनिट और साथ क्या दिया, डायरेक्शन भी दे दिया। क्या आपने हंड्रेड न्यूटन फोर्स लगाना है, किस तरफ, नॉर्थ की तरफ लगाना है, तो फिर आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगी। तो इस तरह जो vector quantity है उसमें डायरेक्शन की बहुत ही इंपॉर्टेंस है, जिसमें यूनिट, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन तीनों इन्वॉल्व है vector quantity में, तो तब वो कौन सी हमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो इसलिए vector quantity की बहुत ही इंपॉर्टेंस है। इसके बाद हम vector quantity को किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ vector quantity. तो vector quantity को हम सिंपली रिप्रेजेंट किस तरह करते हैं, दो मेथड है जिसको हम सिंबॉलिक मेथड भी कह सकते हैं या सिंपल थ्योरेटिकल मेथड भी कह सकते हैं, मतलब सिंपल या लेटर बाय लेटर भी कह सकते हैं मतलब। और दूसरा कौन सा है, ग्राफिकल मेथड। तो representation of vector quantity by symbol, symbol के जरिए हम किस तरह इसको रिप्रेजेंट करते हैं, simple using arrow head on a letter. Symbol अगर आपने vector quantity को रिप्रेजेंट करना है ना तो इसके ऊपर आपने क्या लगाना है, एरो लगाना है। जिस तरह डिस्प्लेसमेंट है ना तो उसके ऊपर मैंने एरो लगा लिया, इसका मतलब क्या है, एरो क्या रिप्रेजेंट करे कि ये कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. इसी तरह फोर्स के ऊपर मैंने क्या लगाया, एरो, कि ये कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. एक्सेलरेशन के ऊपर मैंने क्या लगाया, एरो लगाया, इसका मतलब क्या है, ये कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity. या आप दूसरा मेथड भी यूज कर सकते हैं यूजिंग बोल्ड लेटर। अगर आपने vector quantity के ऊपर आपने एरो नहीं लिखा है तो आपने क्या करना है, उसको बोल्ड, बहुत ही मोटे लेटर से क्या करना है, लिखना है, जिस तरह एफ ए ई। तो जो हम यूज अक्सर यूज करते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड है वो हम क्या कर सकते हैं, ये वाला मेथड यूज करते हैं। उसके ऊपर क्या लगाते हैं, एरो। ये बोल्ड वाला मेथड क्या है, बहुत ही पुराना मेथड है, इसको हम यूज इतना नहीं करते कि बोल्ड लेटर से मतलब उसको मोटा करके लिखना।
Magnitude of a vector quantity is represented. इसी तरह vector quantity की अगर आपने मैग्नीट्यूड ना, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है, मिकदार। अगर आपने vector quantity की मिकदार जिस तरह यानी हंड्रेड न्यूटन या हंड्रेड क्या है, ये vector quantity इसकी ये डायरेक्शन है और ये हंड्रेड न्यूटन क्या है, मैग्नीट्यूड। किसी भी vector quantity फोर्स क्या है, या हंड्रेड न्यूटन हमारे साथ फोर्स है तो हंड्रेड क्या है इसका मैग्नीट्यूड। तो अगर आपने vector quantity की मैग्नीट्यूड को क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है, तो उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मॉडुलस। ये क्या है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको हम क्या नाम देते हैं, मॉडुलस। तो इसलिए हंड्रेड फिफ्टी न्यूटन, सिंपल मैंने क्या लिख लिया, फिफ्टी न्यूटन। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये कौन सी क्वांटिटी है, vector quantity, और ये क्या है, फिफ्टी न्यूटन, इसका क्या है, मैग्नीट्यूड है, मिकदार। तो एरिया इसी तरह एक्सेलरेशन क्या है, अगर मैंने एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड क्या है, एक एक्सेलरेशन है क्या है, एक vector quantity, अगर मैंने उसका मैग्नीट्यूड पॉइंट करना है ना, मैग्नीट्यूड मालूम करना है, मतलब मैग्नीट्यूड का किसी भी vector quantity का मैंने मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करना है, तो सिंपल मैं उस, मैं उसके साथ क्या लगाऊंगा, मोड मॉडुलस लगाऊंगा, दोनों साइड क्या लगाऊंगा, मॉडुलस लगाऊंगा, तो सिंपल ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। इसके बाद अगर आपने मॉडुलस नहीं लगाना है ना, मॉडुलस नहीं लगाना है, सिंपल फिर क्या लगाना है, फिर इस तरह किसी भी vector quantity के ऊपर एरो देना है, उसी तरह fifty newton toward east, east की तरफ से। अगर आप सिर्फ मैग्नीट्यूड शो कर रहे हैं, किसी भी vector quantity की सिर्फ मिकदार शो कर रहे हैं, तो फिर आपने सिर्फ इस तरह उसके साथ मॉडुलस लगाना है ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। इसी तरह फोर्स से सिर्फ मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करना है तो सिंपल मोड लगाकर मॉडुलस लगाकर फिफ्टी न्यूटन। तो अगर आपने डायरेक्शन क्या करना है मालूम, किसी भी, अगर आपने मॉडुलस नहीं लगाना है किसी भी vector quantity की क्या करना है, उसको डायरेक्शन भी साथ लिखना है, तो फिर आपको मॉडुलस लिखने की जरूरत नहीं, सिंपल क्या लिखो, F is equal to fifty newton और ईस्ट, साथ मैग्नीट्यूड यूनिट और डायरेक्शन भी आ गया, सही है। तो ये कोई सी क्वांटिटी, इस तरह vector quantity को हम सिंबल के जरिए या थ्योरेटिकल क्या किस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और दूसरा मेथड क्या है vector की रिप्रेजेंटेशन का, ग्राफिकल मेथड। तो दूसरा मेथड क्या है, ग्राफिकल मेथड। अब ग्राफिकली हम किस तरह vector को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सिंपल मेथड है ग्राफ के represented by a straight line with an arrow. जब आपने ग्राफिकली vector को रिप्रेजेंट करना है, सिंपल एक एरो से क्या करो, एक स्ट्रेट एरो से हम क्या कर सकते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं, एक स्ट्रेट एरो से। अब ये एरो किस तरह, लेट सपोज एरो का एक साइड क्या होता है, ये टेल, ये एरो का टेल होता है इसी तरह, और ये एरो का क्या होता है, हेड। ये क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। जब आपने क्या करनी हो, जब vector को क्या करनी है, इस तरह ग्राफिकल मेथड से रिप्रेजेंट करना हो, तो फिर आपने किस तरह रिप्रेजेंट करना है, ये vector का क्या है, है ये vector का टेल और ये vector का हेड, ये ग्राफिकल मेथड से हम इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। लेट सपोज मैं आपको बताऊं कि हंड्रेड न्यूटन फोर्स ना, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, लेट सपोज एग्जांपल बाद में दूंगा। तो ये नहीं है, ये, ये जब आप ग्राफिकल मेथड से रिप्रेजेंट करते हो तो ये टेल होगा, ये हेड होगा, ये नहीं ये जो पूरा टेल, जिसको हम क्या कहते हैं, ये पूरा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है, मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है, मैग्नीट्यूड को, मिकदार को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। जबकि ये टेल होता है और ये हेड, हेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि किस डायरेक्शन में वो लग रहा है। जिस डायरेक्शन में हेड जा रहा होगा मतलब वो फोर्स या कोई भी vector quantity की डायरेक्शन उसी तरफ होगी। और ये टेल है और ये तमाम का तमाम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये तमाम के तमाम मैग्नीट्यूड मिकदार को रिप्रेजेंट कर रहा है कि कितनी वो vector, वो vector quantity जिस डायरेक्शन में लग रही है, जिस जहाँ पर vector quantity की डायरेक्शन है उसकी मिकदार क्या है। तो जब आपने vector quantity को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है तो आप सिंपल एक एरो हेड से रिप्रेजेंट करें। जिस तरह ये हंड्रेड न्यूटन फोर्स से किस तरफ लग रहा है, ईस्ट की तरफ लग रहा है, ईस्ट की तरफ लग रहा है, तो आपने सिंपल एक एरो के जरिए उसको क्या कर लिया, रिप्रेजेंट कर लिया। इसके बाद जब आपने क्या करना है, vector quantity को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है ना, तो आपको एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की क्या होगी, जरूरत होगी। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसमें चार कोऑर्डिनेट सिस्टम आगे हम क्या करेंगे इसको पढ़ेंगे, जिसमें नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट, क्या हो गया, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट। तो इसमें हम क्या करते हैं, लेट सपोज आपने सबसे पहले क्या करना है, आपको एक स्केल की जरूरत होगी ना। आप मैं आपको कहूँगा ना कि 200 न्यूटन फोर्स, या मैं आपको कहूँ कि 100 किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट उसने क्या कर लिया, 100 किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट कवर कर लिया। अब तो 100 किलोमीटर कितना इतना बड़े बड़ा एरो हेड आप तो नहीं बना सकते हो ना, तो आपको एक सुटेबल स्केल की जरूरत होगी। अब सुटेबल स्केल का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो आपने मीटर जो डिस्टेंस मतलब मीटर में लिखा है, तो आपने क्या करना है कि एक सेंटीमीटर लेट सपोज किसकी इक्वल है, 50 सेंटीमीटर। आपने लेट सपोज कर लिया ताकि जो आपका पूरा डिस्प्लेसमेंट आपने कवर कर लिया वो यहाँ पर आ सके ना। तो आपने क्या कर लिया, एक सुटेबल स्केल ले लिया। उस सुटेबल स्केल आप कुछ भी अज्यूम कर सकते हो। मैंने क्या कर लिया कि एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, 50 सेंटीमीटर। मैंने अज्यूम किया कि इस स्केल में जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है ये one centimetre two three, let suppose कि एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, 50 मीटर पर सेकंड। लेट सपोज मैंने क्या लिख लिया, वेलोसिटी। मैंने तो यहाँ पर डिस्टेंस का एग्जांपल लिया था कि किसी भी ऑब्जेक्ट ने 100 किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट इस तरह कवर कर लिया नॉर्थ की तरफ वेस्ट की तरफ, तो आप उसको ग्राफिकली किस तरह रिप्रेजेंट करोगे। या मैं आपको कहूँ कि किसी भी ऑब्जेक्ट ने वेलोसिटी क्या कवर कर लिया, इस तरफ वेलोसिटी कवर कर लिया, मतलब किसकी वेस्ट की तरफ वेलोसिटी कवर की, कितनी वेलोसिटी कवर कर ली, हंड्रेड मीटर पर सेकेंड या सही है, या 50 मीटर पर सेकंड, कुछ भी आप कह सकते हो। तो मैंने यहाँ पर क्या है, मैंने खुद से अज्यूम कर लिया, एक स्केल अज्यूम कर लिया कि उस स्केल में मैंने क्या लिख लिया कि एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, 50 मीटर पर सेकंड। सिर्फ क्या कहता है कि वो बड़ा vector यहाँ पर क्या एडजस्ट कर सको, इसलिए मैंने एक सेंटीमीटर को 50 सेंटीमीटर के अज्यूम कर लिया। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, या मैंने ये स्केल अज्यूम कर लिया, आप कुछ भी या खुद से भी अज्यूम कर सकते हो स्केल, सही है। तो यहाँ पर मेरा पहला एग्जाम्पल है क्या 100 मीटर पर सेकेंड 50 डिग्री और डिग्री भी गिवन है वेस्ट ऑफ नॉर्थ। अब मैं क्या करता हूँ कि इस vector को क्या करता हूँ, ग्राफिकली ड्रा करता हूँ। मैंने दो क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हैं ना बुक से, मैंने क्या है दो क्वेश्चन लिखे, क्या 100 मीटर पर सेकंड 50 डिग्री वेस्ट ऑफ नॉर्थ। अब इसको इस कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पे क्या करो, ड्रा करो। अब मैं किस तरह ड्रा करूंगा, क्या लिखा है कि 100 मीटर पर सेकंड, 100 मीटर पर सेकंड कोई वेलोसिटी है ना, तो वेलोसिटी कौन सी quantity, vector quantity, 50 degree west of north. West of north का मतलब क्या है कि नॉर्थ और वेस्ट, नॉर्थ और वेस्ट, नॉर्थ और west, north west, west of north का मतलब क्या है कि नॉर्थ से वो किसकी तरफ है, कितनी डिग्री बना रहे हैं, नॉर्थ से वेस्ट की तरफ। ये क्या है, West of north. West of north का मतलब क्या है कि वो नॉर्थ से वेस्ट की तरफ, नॉर्थ से वेस्ट की तरफ कितनी डिग्री बना रहा है, 50 डिग्री। और जो वेलोसिटी उसने कवर की वो कितनी है, 100 metre per second. West of north का मतलब क्या है कि नॉर्थ से वेस्ट की तरफ एंगल कितना है, 50। लेट सपोज ये क्या है, ये टोटल क्या है, टोटल 90 डिग्री है ना, तो 50 डिग्री, लेट सपोज 50 डिग्री यहाँ पर आएगी ना। ये क्या, ये हम ओरिजिन से ही लेते हैं, क्या ओरिजिन से ही लेते हैं। तो ये सेंटर वाला पॉइंट क्या है, सेंटर वाला पॉइंट क्या होता है हमेशा ओरिजिन, मतलब ये स्टार्टिंग पॉइंट, रेफरेंस पॉइंट होता है। तो अब मैंने 100 मीटर पर सेकंड को क्या करना है, रिप्रेजेंट कर देना है west of north. West of north का मतलब क्या है कि नॉर्थ के साथ डिग्री भी गिवन है, कितनी डिग्री, 50 डिग्री। तो नॉर्थ से वेस्ट की तरफ कितनी डिग्री बना रहे, 50। लेट सपोज यहाँ पर क्या आएगी, 50 डिग्री आएगी। तो क्या होगा, ये हमारे साथ क्या होगा, इस तरह 100 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी आएगी। ये सिंपल क्या होगा, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो गया। इसी तरह दूसरा एग्जांपल गिवन है कि आप किस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हो vector quantity को ग्राफिकली। तो अपने ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है, ज़हन में रखना है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। दूसरा एग्जांपल क्या है कि 50 न्यूटन, 50 न्यूटन हमारे साथ न्यूटन किसका यूनिट है, फोर्स का, 60 डिग्री बना रहा है south of west. South of west अभी मैंने ये समझा लिया, साउथ ऑफ वेस्ट का मतलब क्या है कि वेस्ट से साउथ की तरफ वो कितनी डिग्री बना रहे हैं, 60। साउथ ऑफ वेस्ट का मतलब क्या है कि वो वेस्ट से साउथ की तरफ, वेस्ट से साउथ की तरफ कितनी डिग्री बना रहे हैं, 50 डिग्री। और फोर्स कितना है, कितना फोर्स है, 10 50 न्यूटन। तो जिस तरह मैंने यहाँ पर एक स्केल बनाने ना, तो यहाँ पर क्या होगा, मैं भी इसी तरह एक स्केल बनाऊंगा कि लेट सपोज एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, एक सेंटीमीटर 10 न्यूटन, सही, ताकि ये इतना 50 न्यूटन का जो एरो आ जाए उसमें क्या है इस तरह स्मॉल आ सके ना, इसलिए मैं इस जो एक सेंटीमीटर को इतनी ज़्यादा फोर्स न्यूटन के इक्वल कर लेता हूँ, मैं अज्यूम कर लेता हूँ ना, ताकि वो डायरेक्शन सिर्फ मैं डायरेक्शन क्या करूँ या पर क्या करूँ, सिर्फ उसका डायरेक्शन मेंशन करूँ, मैग्नीट्यूड का इतना मसला नहीं है, मैग्नीट्यूड हम खुद से एक अज्यूम कर लेते हैं, एक स्केल अज्यूम कर लेते हैं, सही है। तो वन सेंटीमीटर किसके इक्वल है, टेन न्यूटन, तो अब यहाँ पर क्या है फिफ्टी न्यूटन, फिफ्टी न्यूटन किसके इक्वल होगा, फाइव सेंटीमीटर। तो अभी मैंने क्या करना है, फिफ्टी न्यूटन को क्या करना है, साउथ ऑफ वेस्ट, सिंपल इसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या करनी है, ड्रा करनी है। किस तरह मैं ड्रा करूंगा, साउथ ऑफ वेस्ट का मतलब क्या है कि वो वेस्ट से साउथ की तरफ कितनी डिग्री बना रहे हैं, सिक्सटी। वेस्ट ऑफ साउथ, सही है, वेस्ट ऑफ साउथ कितनी डिग्री बना रहे हैं, सिक्सटी। तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर आएगा, सही है, इस तरह कितना न्यूटन है, फिफ्टी न्यूटन फोर्स। ये क्या होगा, इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो गया। यहाँ पर क्या है कि वेस्ट से साउथ कितनी डिग्री बना रहे हैं, यहाँ पर सिक्सटी डिग्री, यहाँ पर कितनी डिग्री बन रही थी, फिफ्टी डिग्री, सही। तो इस तरह आप सिंपल क्या कर सकते हो, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन vector का ड्रा कर सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है। वो आपको सिंपल डायरेक्शन देकर के वेस्ट साउथ की तरफ आप खुद से एक स्केल अज्यूम कर लेना, स्केल अज्यूम कर लेना, तो आप क्या करो इस तरह उसको ड्रा कर सकते हो। क्योंकि इतने बड़ा बड़ा जब आप कोई भी मतलब वो कहता है कि जब आप डिस्प्लेसमेंट को इस पर ड्रा करोगे कि उसने 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट कवर कर लिया, तो आप vector किसकी तरफ, west of south north of west, कुछ कुछ भी डायरेक्शन देकर, तो फिर आप इतने ज़्यादा vector तो नहीं ड्रा कर सकते। तो आपने क्या करना है, एक स्केल को क्या करना है, एक स्केल खुद से अज्यूम करके एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, फिफ्टी मीटर के इक्वल है। तो यहाँ पर फिर क्या है, लेट सपोज यहाँ पर हाँ, यहाँ पर टेन न्यूटन फिफ्टी, यहाँ पर क्या है टेन से ten metre, twenty metre, thirty metre. तो आपने उसके मुताबिक फिर क्या करना है, इस तरह लिखना है। वो क्या करना है, ये मैग्नीट्यूड क्या है, इस मैग्नीट्यूड से आपने क्या है कंफ्यूज नहीं होना है, खुद से एक स्केल अज्यूम करना क्या है, बिल्कुल आसान है, आप खुद से अज्यूम कर सकते हो। बाकी ये डायरेक्शन क्या करना है, इसको आपने क्या करना है, सही लिखना है। ये मैंने आपको समझाने के लिए ये दो क्वेश्चन क्या है कराए। तो इस तरह हम ड्रा कर सकते हैं ग्राफिकली मेथड से। तो ग्राफिकल मेथड क्या है, सिंपल हम एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने क्वेश्चन भी करवा दिया कि किस तरह आपने ग्राफिकल कार्टेशियन कोऑर्डिनेट, ये क्या है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसमें चार क्वाड्रेंट है, वन टू थ्री फोर। इस तरह आप क्या करते हो, ये क्या है, ये दोनों क्या है, ये जिस तरह आप क्या करिए, ये दोनों हमारे साथ क्या है एक्स एक्सिस, और ये क्या है दोनों, सॉरी ये दोनों क्या है जो वर्टिकल है, ये हमारे साथ वाई एक्सिस और ये दोनों क्या है एक्स एक्सिस, सही है। तो अगर आप इसकी जगह क्या करते हो, यहाँ पर एक्स एक्सिस, यहाँ पर एक, सॉरी एक्स एक्सिस नहीं, मैं फिर से एक्स एक्सिस, यहाँ पर क्या है वाई एक्सिस, यहाँ पर क्या होगा ये वाई पॉजिटिव और ये वाई नीचे वाला वाई नेगेटिव, ये एक्स क्या होगा पॉजिटिव और ये एक्स क्या होगा नेगेटिव, सही है, ये एक्स क्या होगा नेगेटिव। तो इस तरह आप भी लिख सकते हो। तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन था सिंपल vector का। तो vector का हमने introduction पढ़ लिया, इस तो इसके बाद हम vector का क्या पढ़ेंगे, सिंपल vector का, इसके बाद vector के टाइप्स पढ़ेंगे इंशाल्लाह, डिटेल से पढ़ेंगे। अगर आपको लेक्चर पसंद आ गया तो अपने लेक्चर को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है। अल्लाह हाफिज़।